बीसी सी आई ने खेला धासू दाव धोनी बनाएंगे टीम इंडिया का कोच गौतम गंबीर पर बड़ा फैसला जियां दोस्तों टीम इंडिया को हेड कोच की तलास है इस T20 World Cup के बाद राहूल रवेर टीम इंडिया के हेड कोच पत से इस्तिफा दे देंगे और टीम इंडिया को नया कोच मिलेगा ऐसे में BCCI ने नए कोच के लिए आवेदन भी शुरू कर दिये हैं बता दे कि अब BCCI ने एक धासू दाव खेला है इस धासू दाव की वज़े से टीम इंडिया को नया कोच मिलेगा और ये नया कोच कोई और नहीं बलकि महिंदर सिंग धोनी बनाएंगी तो पूरा मामला आगे आपको इस वीडियो में बताएंगे और इसके साथ ही गौतम गंभीर पर भी बड़ा फैस्ना होगा बी सी सी आई ने खेला धासू दाव जी है दोस्तों टीम मिडिया के हेड कोच पत के लिए बी सी सी आई ने धासू दाव खेल दिया है आपको पता है कि पिछली बार जब टीम मिडिया का हेड कोच दूना जा रहा था तो वहाँ पर राहूल रविड हेड कोच बनने के इच्छुक नहीं थे लेकिन फिर भी BCCI ने उनको बहुत जादा अग्रह किया और उसके बाद राहूल रविड ने कोचिंग पत समाला हमें याद है किस तरीके से सौरोगांगुली ने राहूल रविड के साथ खूब सारी मीटिंग की थी और उन्हें मनाया था कि BCCI के हेड कोच के पत की चुमेदारी समाले ऐसे में राहूल रविड अब टीम इडिया के हेड कोच पत से इस्तिफादे देंगे तो कॉन टीम इडिया का नया कोच होगा इसके लिए BCCI ने एक धासूप प्लान के ला है जो काम सारों गांगली ने किया था वही काम अब भारते टीम का एक दिग्गस कप्तान करेगा जिसने टीम इडिया को दो-दो वर्ल्ड कप चिताए थे एक चेंपिन्स टॉफि चिताई थी हम बात कर रहे हैं महिंदर सिंग धोनी की जिया दोस्तों महिंदर सिंग धोनी आप टीम इडिया को नया कोच देंगी महिंदर सिंग धोनी के एक वैसले की वज़े से टीम इडिया को नया कोच मिलेगा महिंदर सिंग धोनी BCCI की मदद करेंगे टीम मिडिया का नया कोच बनाने में धोनी बनाएंगे टीम मिडिया का कोच जिया दोस्तों महिंदर सिंग धोनी जो अभी अभी CSK की टीम को छोड़ कर आई टीम इडिया के हेड कोच बन जाए दरसल खबरे सामने आ रही है कि BCCI ने महिंदर सिंग धोनी से संपर्क साथा है और जानकारी के मताबिक स्टिफन फ्लैमिंग जो इस बार टीम इडिया का हेड कोच बन सकते हैं जो खबरे चल रही है उसके मताबिक उन से बात करने के लिए दोनी को कहा है दरसल श्टिफन फ्लैमिंग के पास इस समय वर्ल क्रिकेट में बहुत काम है वो अलग-अलग फ्रेंचाइजी में कोचिंग की जम्यदारी समालते हैं आई पील में वो दो महिने सी इसके के साथ रहते हैं ऐसे में श्टिफन फ्लैमिंग टीम इडिया के हेड कोच नहीं बनना चाते हैं क्योंकि उन्हें अगर टीम इडिया का हेड कोच बनने का मौका में लेगा तो उन्हें बाकी दूसरी कोचिंग छोड़ने पड़ेगी और इसके साथ यह उनका जो स्केडूल है वो बहुत ज्यादा वियस्त हो चाएगा ऐसे में टीम इंडिया ज पिर दूसरे जो दूसरी लीगों में कोचिंगी जम्यदारी समालते हैं उन्हें नहीं छोड़ना चाते हैं ऐसे में बीसी सी आई महेंदर सिंग धोनी को कह रहा है कि वो स्टिफन फ्लैमिंग से बात करें और स्टिफन फ्लैमिंग को मनाएं बता दे कि महेंदर सिंग धोनी जिन नहीं के लंबे समय तक कप्तान रही है और उनके साथ कोचिंग के भूमिका निभाई थी स्टिफन फ्लैमिंग ने दोनों की जोड़ी ने CSK को कई बार चैंपिन बनाया और दोनों के बीच आपस में काफी बनती भी है CSK के हेड कोच स्टिफन फ्लैमिंग और महिंदर सिंग दोनी जो की CSK के पूरो कप्तान थे इन दोनों की सोच एक जैसी है दोनों ही काफी शांत माने जाते हैं और फैसले पर निर्भार रहते हैं और अपने टीम को चैंपिन बनाना चानते हैं ऐसे में महिंदर जिंग दोनी जो कि स्टिफन फ्लैमिंग के अच्छे दोस्त है वो हो सकता है कि स्टिफन फ्लैमिंग से बात करेंगे और कहेंगे कि वो टीम इडिया के कोच बन जाएं हला कि अभी स्टिफन फ्लैमिंग से महिंदर जिंदोनी कब बात करते हैं और स्टिफन फ्लैमिंग क्या फैसला लेते हैं यह देखना दिल्चस्प होगा हला कि जो भी जनकारी आ रही है वो सूतरों के मताबिक आ रही है गौतम गंबीर पर बड़ा फैसला समालेगा और एक कोच टीम इडिया के लिए लाल गेंद की क्रिकेट में मोर्चा समालेगा तो अब गौतम गंबीर क्या वो कोचिंग पर देखरें तो फेस्बुक पेच को लाइग और फालो जनूर कर लिजिये